यह पहले देखा गया था कि प्रीतम शकुजा घर में नए किराएदार के रूप में अपनी प्रविष्टि को चिन्हित करता है। प्रीतम ने किसी के लिए अपनी वास्तविक पहचान का खुलासा नहीं किया है, लेकिन वह सभ्य परिवार में रहना चाहता है। प्रीतम तीन महीने का किराया पहले से चुकाता है, जो शकुजा परिवार के सदस्यों के पारिवारिक संकट को हल करता है। इसके अलावा वह अंगद के जीवन को बचाता है, जो शकुजा परिवार के लिए आशीर्वाद देता है। अब प्रीतम अपना नया घोंसला बनाता है, जहां अमृता और करण अपने घर में निजी रोमांटिक जगह रखते थे। यह देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है। Zindagi Mere Ghar Aana दिलचस्प मोड़ और मोड़ का प्रदर्शन करेंगे। यह पहले देखा गया था कि प्रीतम अपने नए किराएदार के रूप में रहने के लिए शकुजा परिवार में अपनी प्रविष्टि को चिन्हित करता है। अमृता प्रीतम को हर समय देखने के लिए बहुत बेचैन है क्योंकि उसने हमेशा गलत और अवैध काम करते देखा है। वास्तविक रूप से प्रीतम राष्ट्र की सेवा कर रहा है, लेकिन जिस तरह से वह खुद को चित्रित करता है, वह उसे एक अपराधी की तरह दिखता है। प्रीतम को देखने पर अमृता को हमेशा कुछ खिंचाव होता है। अब जब प्रीतम शकुजा घर में अपनी प्रविष्टि बनाता है तो वह अमृता के साथ संपर्क बनाता है। प्रीतम और अमृता दोनों एक दूसरे पर टकटकी लगाए हुए हैं। क्या अमृता जल्द ही प्रीतम की पहचान के बारे में जानेंगे या प्रीतम ने शाजुका परिवार के सदस्यों को नुकसान पहुंचाने के लिए अपनी प्रविष्टि को चिन्हित किया है? यह देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।